Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आपको हमारा चैनल पर टेक्निकल इन्फॉर्मेशन मिलता रहता है। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आगे से आपसे कोई भी टेक्निकल इन्फॉर्मेशन वीडियो मिस ना हो। दोस्तों, आई होप कि आप सभी जीमेल एप्लीकेशन को यूज कर रहे होंगे। आज का डेट में तो काफ़ी सारे लोगों के पास बहुत सारे जीमेल अकाउंट है। इसके ज़रिए काफ़ी लोग फ्रॉड भी कर रहे हैं। इसलिए जीमेल पर कुछ ऐसा रूल्स है जो कि अगर आप फॉलो नहीं करोगे और ऐसा गलतियां करोगे तो आपका अकाउंट बैन हो सकता है। इसलिए आज का इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसा गलतियां बताऊंगा जो कि काफ़ी लोग करते हैं और उनका अकाउंट बैन भी हो जाता है। मैं आपको वो सारी गलतियां बताऊंगा ताकि आप लोगों के साथ ऐसा ना हो। तो दोस्तों, वीडियो में एंड तक बने रहिए। चलिए मैं आपको एक एक करके सारी गलतियाँ बताता हूँ।
ओके।
कई बार हमें लगता है कि हम जीमेल से एक दिन में अनलिमिटेड ईमेल भेज सकते हैं। ऐसा तो बहुत सारे लोगों को लगता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। गूगल ने जीमेल के लिए ईमेल करने के एक लिमिट सेट की है। अगर आप किसी मेल में सौ लोगों को रखते हैं तो गूगल का एल्गोरिदम अलर्ट जारी करता है। आप अपने जीमेल से एक दिन में 500 से ज़्यादा ईमेल को नहीं भेज सकते हैं। अगर आप 500 से ज़्यादा ईमेल भेजते हैं तो गूगल को ऐसा लगता है कि आप स्पैम कर रहे हैं और गलत मैसेज भेज रहे हैं। हालांकि ऐसा करने के बाद आपको एक से 24 घंटे तक के लिए बैन किया जाएगा, यानी आप जीमेल के जरिए अगली ईमेल 24 घंटे के बाद ही भेज सकेंगे। अगर आप लगातार ऐसा करते हुए पाए गए तो आपका जीमेल हमेशा के लिए बैन हो सकता है। तो इसीलिए आप इसको ध्यान में रखें और ये गलती जीमेल पर ना करें।
ओके।
दोस्तों, दूसरी बात यह है कि अगर आप इनएक्टिव ईमेल एड्रेस पर मेल भेजते हैं तो भी गूगल आपके अकाउंट को रेड फ्लैग कर सकता है। गूगल का एल्गोरिदम आपको एक स्पैमर समझेगा और आपका जीमेल अकाउंट डिसेबल या टेम्पोररी बैन हो सकता है। किसी भी नॉन एक्टिव या गलत ईमेल एड्रेस पर अगर आप कोई मेल करते हैं तो आपके द्वारा भेजा गया मेल वापस आ जाता है। ये बात ध्यान रखना है कि ईमेल भेजने के बाद अगर आपके पास ज़्यादा मात्रा में बाउंस हुए मेल आते हैं तो आपको एक स्पैमर माना जाएगा। ऐसे परिस्थिति में आपको ईमेल भेजने से पहले सभी ईमेल एड्रेस ठीक से चेक करना चाहिए। तीसरी बात यह है कि अगर आप किसी को भी जीमेल की पॉलिसी के खिलाफ गैरकानूनी लिंक, वीडियो, फोटो या फिर कोई भी डॉक्यूमेंट भेजते हैं तो भी आपका अकाउंट बैन हो सकता है। गैरकानूनी मटेरियल जैसे कि हथियार की खरीद बिक्री, ड्रग्स तस्करी, कॉपीराइट म्यूजिक वीडियो और मूवी आदि के बारे में ईमेल के जरिए जानकारी भेजने की कोशिश ना करें। ऐसा करने पर गूगल आपको you have reached a limit for sending mail का एरर मैसेज देगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आप जीमेल पर उसका पॉलिसी के खिलाफ हैं और आप ऐसा काम कर रहे हैं जो कि जीमेल पॉलिसी के खिलाफ है। हालांकि गूगल का दावा है कि वो किसी भी यूजर के ईमेल को नहीं पढ़ता है, लेकिन कंपनी द्वारा डेवलप किया गया एआई डिटेक्शन फीचर ईमेल के जरिए भेजे जाने वाले सभी तथ्य की पहचान कर सकती है। इसीलिए आप लोग कोई भी गलती ना करें जिससे आपका अकाउंट बैन हो जाए। दोस्तों, ये थे कुछ गलतियां जो कि जीमेल पर लोग करते हैं। अगर आप इस गलतियों को करते हो तो आपका अकाउंट बैन हो सकता है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक शानदार टॉपिक के साथ।